कि आ आपको पता है आप ब्लोग बनाकर लाको रुपए हर महीने कमा सकते हो सिर्फ आर्टिकल लिखे और यह गाम ऐसा है आप लैपटोप लेकर किसी भी कोर्णे में बैड़्या का रात तायओ बनाकर चाप सकते हो अगर आपको जरह सी भी coding नहीं आती है और अगर आप मेंसे कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपना offline business online ले जाना चाहते हो e-commerce website बनाना चाहते हो या एक portfolio website बनाना चाहते हो और आपको coding कसी भी नहीं पता है तो tension बिल्कुल नहीं है आप AI की मदद से 2 minute में भाई SSL certificate यानि के STTPS जो आपकी website को secure रखता है इन तीनों ही चीजों को आपको purchase करना पड़ता है और अगर आप hostinger से web hosting खरीते होना तो आपको domain फ्री में मिलता है एक साल के लिए और SSL certificate lifetime के लिए फ्री में मिल जाता है सारी website मेरी hostinger पर ये काफी अच्छी सर्वीस है और अगर आप मेरा ये वाला code यूज़ गरते होना इमरान तो आपको 10% का additional discount भी मिलेगा description में लिंक आपको दूँआ महाँ से आप purchase कर सकते हो web hosting affiliate link है अब मैं आपको लेके चलता हूँ computer screen पर step by step पूरा tutorial दिखाता हूँ कैसे आप web hosting खरीदोगे और कैसे आप अपना domain free में क्लैम करोगे और कैसे आप setup करोगे और AI की मदद से कैसे अपनी website बनाओगे चुटकियों में वैसे मैंने अपना नाम नहीं बताया इम्रान नाम है वीडियो को लाइक कर दो पहली बार आया तो सब्सक्राइब कर दो बहुत ऐसी सारी चीज़े लेके आता हूँ आपके लिए बेल आइकन और पर किलिक कर देना ताकि नए वीडियो का notification आपको मिल जाए दिस्क्रिप्शन में जो आपको लिंक दिया है उस पर किलिक करके सीधा इस पेज पर आजाएंगे हो श्टिंगर.in नीचे स्क्रोल डाउन करोगे ना यहाँ पर आप देखोगे इनके तीन प्लाने एक है प्रीमियम और एक है बिजनिस प्रीमियम वाले में आप देखोगे standard performance मिलती है और आप 100 website आप बना सकते हो इस प्लान में 100 GB SSD storage मिल जाता है और weekly backup का option मिलता है unlimited free SSL certificate मिल जाता है और free email बना सकते हो अपनी website extension के साथ तो यहाँ पर जो इनका premium plan है यह based beginner के लिए लेकिन अगर आप एक business owner है आपके पास already बहुत सारा traffic आ रहा है यह आ सकता है तो आप business plan में जा सकते हो जो कि इनका most popular है तो मैं prefer करूंगा अगर आप beginner है premium के साथ जाए तो मैं premium यह आप पर purchase करके आपको दिखाता हूं यहाँ पर क्लिक क्या है यहाँ पर आगे free domain for first year स्लेक्ट कर लेते इसको स्क्रोल डाउन करेंगे यहाँ पर आपको अपना account क्रियेट करना होगा गुगल से आप login गर्स दो यहाँ पर और उसके बाद payment method स्लेक्ट कर लेना मैंने UPI स्लेक्ट कर लिया अब यहाँ पर आप दे देना इम्रान उसके बाद आप देखेंगे मुझे 10% का instant discount मिल गया अब मेरा हो गया पूरा 3045 रुपए कुपन अप्लाई करने के बाद यहाँ पर आपको अपना first name डालना है लास्ट नेम डालना है और यहाँ पर अपना phone number डालना है यह तीनों optional है डालना चाहें डाल सकते कंट्री जरूर सेलेक्ट करना है इस्टेट सेलेक्ट करना है और अपना postal code और आपका address अगर आपके कंपनी वगर रहा है तो add कर देना नहीं तो रहने देना और Google account से login करके submit secure payment पर क्लिक कर देना तो मैं hosting खरीदने के बाद आप से मिलता हूं और वे वोस्टिंग हमने तो यहां पर आपको थोड़ी सी कॉडिंग नॉलीज होना जरूरी है like html क्या है css code क्या है java script क्या है थोड़ी basic सी जानकारी होना चाहिए इसके साथ साथ कोई भी इशू होता है न वेबसाइड में तो आपको 24 into 7 hours का chat support मिलता है wordpress और AI builder दोनों के लिए बट यहां पर AI builder के अगर बात करें जो की hosting का है यहां पर आपको एक dedicated support team मिलती है अगर कोई भी इशू हो जाता आपकी website में तो hostinger की team आपकी मदद करती है आपकी website को build करने में और कोई भी ऐसा technical issue होता है उसको ठीक करने में तो यहां पर मैं AI builder को select कर लेता हूं और select कर देता ह उसके बाद हमें यहां पर तीन option मिलते हैं जो की एक है claim a free domain जो की हमें web hosting के साथ free मिला था दूसरा buy a domain आप यहां पर click करके domain को purchase कर सकते हैं और third है use an existing domain अगर आपके पास already पहले से domain है कहीं से ले रगा है तो आप यह वाला select करेंगे तो यहां पर हमें free वाला domain claim करना है तो होगे हमारा domain हो गया अब मैं इस पर search करता हूं देखता हूं यह वैलेबल है यह नहीं ओके अवेलेबल है तो यहां पर continue पर click करता हूं अब यहां पर basic सी आपको detail बरना है पहले यहां पर country को choose करेंगे इंडिया ओके अगर आप personal blog मनाना चाहते हैं या आप registered company नहीं है तो आप personal choose करेंगे अगर आप registered company तो आप company या organization select करेंगे personal select करने के बाद next step पर click कर दें उसके बाद यहां पर आपको अपना नाम डालना होगा इमरान last name डालना होगा last name उसके बाद यहां पर email और country यानिके इंडिया से हो वह यहां पर डालना है city डाल देना है यहां पर address आपको फिल कर देना है यह सारी चीज़े फिल करने के बाद आपको finish registration पर click कर देना कुछ देर यहां पर process चलेगा जो कि एक से दो मिनट ले सकता है finally हमारा domain भी register हो चुका है अब यह redirect कर रहा है website builder page पर जहां से हम अपन आपके case में यह अलग हो सकता है अगर आप e-commerce website बना रहे हो या online store बना रहे हो या landing page बना रहे हो तो यहां से वह select कर लेना ओके अब यहां पर थोड़ा सा description आपको लिखना है ताकि यह AI समझ जाए कि basically जो आप blog या website बना रहे हो किस category की है आप उस website में क्या करने वाले हो त देखतें कितना टाइम लेता है और इतना फास्ट चल रहाना मुझे लगदा यह एक मिनट भी नहीं लेगा तो यहां पर देखतें कितना टाइम लगता है okay your website is ready मुश्किल से एक मिनट भी नहीं लगा और हमारा blog ready हो गया भाई बहुत तगड़ा यहां पर blog बना कर दिया है आप उपर देखेंगे हमारी जो heading है header है यहां पर पैसे कमाएं website का नाम आ गया earn money यहां पर heading आ गई टॉप पर ही और scroll down करेंगे यहां पर about us का page मिल जाता है contact us का option मिल जाता है यहां पर और नीचे आपको photo मिल जाता है काफी अच्छा बना है और उपर आप देखेंगे header मे address और आपको जो चाहिए वो कर सकते हैं अभी मैं आपको दिखाऊंगा short में और blog पर आप क्लिक करेंगे यह आ गया आपका blog यहां पर आप edit blog list पर क्लिक करके edit कर सकते हैं यहां पर जाते हैं फूल edit mode पर ओके यहां पर जो green line देख रहे होना setup progress यहां पर दो ही setup complete हुए है जो blog बना रहा हूं तो हिंदी लिखता हूं यहां पर मैं हिंदी में लिखता हूं पैसे कमाएं background हमारा डार्क है और डार्क टेक्स आ रहे हैं तो इसको हम पहले light कर लेते हैं white okay और हम paragraph को select करेंगे heading one okay यहां पैसे कमाएं अब यहां पर यहां पर short description add कर सकते हैं edit text पर जाते हैं नीचे के section आप कुछ इसी तरह से edit कर सकते हैं जैसे कि image को आप replace करना चाहते हैं तो आप image पर click करेंगे जैसे कि meditation की image है मुझे नहीं लगता है यहां पर add करनी चाहिए थी AI को बट AI है यहां पर edit image पर click करेंगे यहां पर replace image पर click करेंगे अब यहां पर जाएंगे my library जो भी मैं इस image को ले लेता हूं just for reference आपके okay इस image को हम select करेंगे okay image हमारा replace हो गया है और about us की जो heading है ठीक है कुछ change नहीं करना है और नीचे जो लिखा हुआ about us यानि कि हमारे बारे में तो यहां पर आप manual लिख सकते हैं कि आप अपनी website पर क्या service देने वाले हो like आप blogging कर रहे हो content देने वाले हो आपकी team क्या है अगर लिखके दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा वैसे भी बहुत लंबा होने वाला है वीडियो learn more पर यहां पर लिख सकते हो और पढ़ें या ऐसा कुछ भी लिख सकते हो जैसे कि यहां पर लिख देते हैं और पढ़े ठीक है यहां पर भी हिंदी में लिख देना short और और पढ़ें वाला बटन अभी काम नहीं करेगा because हमने अभी about us का page नहीं बनाया contact us का यहां पर page बना हुआ है अब यह देखो website जब भी आप बनाते हो न तो कुछ page जो है न कंबल सरी है आपको बनाना ही पढ़ेंगे जैसे कि about us है, contact us है, privacy policy, disclaimer है, term and condition है यह page के बिना आपकी website बिल्कुल अदूरी है Google उसको approve नहीं करेगा, Google AdSense भी उसको approve नहीं करेगा तो contact us और about us आप खुद बना सकते हो लिख कर लेकिन privacy policy, term and condition, disclaimer यह आपको generate करना पड़ता है और कुछ website इसके लिए पैसे भी लेती है, लेकिन AI का जमाना है, फ्री में बना सकते है, chat GPT की मदद से आपको practical दिखा देता हूँ, chat GPT पर जाकर, पूरा page यहाँ पर लिख चुका है, आपकी website के नाम से थोड़ा सा edit करना पड़ेगा लेकिन उससे पहले आपको एक privacy policy का page बनाना पड़ेगा, तो यहाँ पर हम जाते हैं, जैसे के page यहाँ पर गहाँ से बनते हैं, हम आते हैं, search, कोई भी चीज़ आपको नहीं मिल रही है, तो आप search वाले icon पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर, और यहाँ पर मैं search कर देता हूँ, page page, manage page, page manage पर आने के बाद home, blog, contact, जो की तीन page बने हुए है, वो आगे यहाँ पर, और आपको नीचे, add page पर क्लिक करना है, एक page और बना लेना है, तो यहाँ पर privacy policy, लो, privacy policy भी already यहाँ पर generate की हुई है, शायद आपको वो paste करने की भी जरूरत ना पड़े, इसको select कर लेना, company name आपको डालना है, I mean आपको अपनी website का नाम डालना है, पैसे कमाएं, भाई, यहाँ पर privacy policy भी page बनके आगया, आपको कुछ नहीं करना है, जो हमने chat GPT से लिख भाया है था ना, वो बेकार होगी हमारा, क्योंकि यहाँ पर AI ने हमें हमारा privacy policy page बनागर दे दिया है, go live पर layout कुछ इस तरह का है, पूरी website आप देख सकते हो, नीचे कुछ इस तरह के social icon आएंगे आपके, यह contact detail आएगी, जो आप edit कर सकते हो, उपर आपके page आगे, हमने privacy policy का page बनाया था, जो कि यह लिख कर आगया है, आपका email वगेरा, यहाँ पर सारी चीज़ आ गई है, यह blog आग आपको किस टाइब का post लिखना है, और कितने words का लिखना है, तो यहाँ पर 800-1000 words ले ले लेते हैं, यहाँ पर आप पोस्ट को डिस्क्राइब करेंगे, और यह आप चाहें AI की मदद से लिख बाना है, वो भी लिख बा सकते हो, जैसे कि how to make, यहाँ पर बस AI को बताना होगा यहाँ पोस्ट किस बारे में लिखना चाहरे हैं, थोड़ा डिटेल में बताना होगा, और create content पर क्लिक करेंगे, 800-1000 words का यह AI आपका content लिख देगा, यहाँ पर image भी add कर दिए, और यहाँ पर आप देख सकते हो, पूरा step by step यहाँ पर content लिखे हुए हैं, save पर क्लिक करेंगे आपके यह post पब्लिश हो जाईए, देखो आप यहाँ पर ना दिहान से एक चीज़ समझ लो, अगर आप blog बनाना चाहते हो, हिंदी या English और उसे Google पर rank कराना चाहते हो, पैसे कमाना चाहते हो Google AdSense के through, तो आप AI की मदद से blog मत बनाना, क्योंकि blog को बहुत जादा optimize करना करके दें, जिससे आप Google पर rank करा सकें, बड़ अगर आप कोई portfolio बनाना चाहते हो, e-commerce website बनाना चाहते हो, बिजनिस website बनाना चाहते हो, तो आप AI tool का use कर सकते हो, दो मिनट के अंदर, एक मिनट के अंदर website बना सकते हो, यह मैंने demo के लिए आपको दिखाया, reference के लिए कि आप किस तरह से website बना सकते हो, अब एक चीज़ और, अगर आप AI से बना भी लेते हो, website चाहे, blog ही क्यों ना बनाते हो, right, सीखने के लिए, बड़ उसको आप future में कभी वर्ट पेस में करना चाहते हो, move, तो easily कर सकते हो, simply आपको hosting panel में जाना है, यह आपको hosting panel है, नीचे आप connection दिखेगा, move to WordPress, तो एक क्लिक में आप WordPress पर move कर सकते हो, फिर वहां से आप WordPress को चूज कर लेना, इसके लिए पूरा अलग टूटोरियल चाहिए होगा WordPress पर काम करने के लिए, क्योंकि यह AI concept था, आज की वीडियो में इसलिए मैं ने AI बताया, उम्यद आपको बहुत कुछ स तो comment जरूर करना मैं आपको reply करूँगा, और अगर आप website बनाना चाहते हो, वेव ओस्टिंग खरीदना चाहते हो, ओस्टिंगर से, तो मेरा promo code जरूर यूज करना, description में link है, 10% का आपको additional discount भी मिल जागा, ओगे, bye bye, check care.